Aziz साहब, आपकी आवाज़ Mohd. Rafi जी से बहुत मिलती जुलती है, क्या आपने उनसे इंस्पायर होकर गाना सीखा?
नहीं जी, मैं तो उनका बहुत बड़ा भक्त रहा हूँ, आज भी हूँ। और आज जो गाने का शौक़ जो हुआ है वो उनको सुन के ही हुआ है। और बचपन से उनके गाने गाए हैं, तो कहीं ना कहीं तो उनकी छाया है हमारे साथ।
Aziz साहब, बताएं ज़रा कि Rafi साहब कैसे इंसान और कैसे गायक थे?
मैं उनको पर्सनली सिर्फ दो बार मिला हूँ, बिल्कुल एक फ़ैन और एक कलाकार की हैसियत से। तो मैं सुना बहुत है उनके बारे में कि बहुत नेक इंसान थे, बहुत डाउन टू अर्थ थे, बहुत इनकिसारी थी उनके अंदर, बहुत सीधे सीधे साधे थे, बड़े हंसमुख तो थे, ये सबको मालूम है, क्योंकि तस्वीर हम जब भी देखते हैं तो मुस्कुराता हुआ चेहरा। और गाने के बारे में तो कहना मतलब सूरज को चिराग दिखाने के बराबर है, क्योंकि उनके जैसा गायक तो सदियों में आना मुश्किल है।
Aziz साहब, आपकी आवाज़ Mohd. Rafi जी से काफ़ी मिलती जुलती है, क्या ये सब नेचुरल था या आपने आवाज़ बनाने की कोशिश की?
आपको मैं बताऊं, इतना ज़बरदस्त गाने वाले जो थे Rafi साहब, और इतनी अच्छी आवाज़ के मालिक थे, कोई नकल करना चाहे तो नकल कर नहीं सकता। कहीं ना कहीं अगर आपकी नेचुरल तरीके से मिलती है तो ही एक चमत्कार समझिए, नहीं तो उनको कॉपी करना कोई मजाक नहीं है। नहीं तो बहुत लोग कॉपी कर लेते हैं, कॉपी करना मुश्किल है। वो कला, वो आवाज़, बहुत अजीब आवाज़ थी उनकी।
हमारी याद आएगी।